आज 25 नवंबर 2022 बाप दादा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे अवगुणों को निकाल साफ दिल बनो। आती बाबा क्या कह रहे हैं आज? अवगुणों को निकाल साफ दिल बनो। साफ दिल क्या होता है? सच्चाई और पवित्रता का गुण धारण करो। कौन कौन से गुण धारण करना है? सच्चाई। सच्चाई क्या होती है? सच्चाई किसे कहते हैं? <clears throat> ऑनेस्टी, ईमानदारी और पवित्रता। ईमान तो आपका ठीक रहे, बाबा से पूरे ईमान ठीक रखो, ईमानदार हो और पवित्रता को धारण कर लो। ये बाबा का दो गुण चाहिए। क्या फायदा होगा इससे? तो सेवा में सफलता मिलती रहेगी। अगर सेवा कर रहे हो, दूसरे को तीर नहीं लग रहा है, तो समझ लो कहीं ऑनेस्टी में कमी है या प्योरिटी में कमी है। प्रश्न है, तुम ब्राह्मण बच्चों की कर्मातीत अवस्था कब और कैसे बनेगी? तुम ब्राह्मण बच्चों की कर्मातीत अवस्था, कर्मातीत अवस्था मीन्स कोई भी कर्म आपको अपनी तरफ खींचे नहीं, ठीक है, न्यूट्रल हो जाए कर्म, अच्छा बुरे का कोई फर्क नहीं पड़ रहा आपको, ठीक है। वो कब बनेगी और कैसे बनेगी? एकदम नहीं बनेगी। आज हमने बहुत क्लियर किया। उत्तर है जब लड़ाई का सामान पूरा तैयार हो जाएगा, वर्ल्ड वार का पूरा सामान तैयार हो जाएगा। कितना टाइम लगेगा उसमें? पूरा तैयार है। आज देखो यूक्रेन का क्या हाल है, रशिया सारे यहाँ से तैयार, अमेरिका सब तैयारी कर दे रहे हैं, पूरा सामान क्लियर है, तैयार है। तब तुम सबकी कर्मातीत अवस्था नंबर वार बन जाएगी, उसमें भी नंबर वार है। तो अभी अभी रेस चल रही है। कौन सी रेस? योग की रेस चल रही है, ज्ञान योग की रेस चल रही है।
तो कर्मातीत बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? पुरानी दुनिया से बुद्धि निकल जानी चाहिए। पुरानी दुनिया से बुद्धि निकल जानी चाहिए। कैसे निकलेगी? कैसे निकलेगी? शिव बाबा डिलीट कर दे। डिलीट का हमारी मेमोरी में कोई बटन ही नहीं है, है ना? उस पर तो डिलीट का बटन है मोबाइल में, डिलीट कर दिया ठीक है, इसमें कोई बटन ही नहीं है। इसमें ऐड करना पड़ता है। क्या ऐड करेंगे? शिव बाबा, जिनसे 21 जन्मों का वर्षा मिलता है, उनके सिवाय दूसरा कोई याद ना आए। यानी पूरा पवित्र बनो। संपूर्ण पवित्रता क्या है? शिव बाबा के सिवाय कुछ याद ही ना आए। ठीक है ना? खेल क्या है ये? खेल में करना क्या है? जीतना कैसे इस खेल में? <clears throat> दो शब्द याद रखने हैं, नॉट और डॉट। क्या चीज नहीं करनी है और किस चीज पे फुल स्टॉप लगाना है, बस इतना ध्यान रखो, अटेंशन रखो, अपने आप सफलता मिलती जाएगी। गीत चला, मुखड़ा देख ले प्राणी दर्पण में, कितने पाप और कितने पुण्य किए हैं। ये संगम युग का समय है जब हम समझ सकते हैं पाप क्या है, पुण्य क्या है। ओम शांति। जबकि बेहद का बाप बच्चों को मिला है और बच्चों ने पहचाना है। कितनी बड़ी बात है, बेहद का बाप मिला भी और हमने पहचाना भी। और हर एक महसूस करते हैं कि हम कितना पाप आत्मा थे। फीलिंग लाओ, कितने पाप किए, फीलिंग आ रही ना, क्योंकि आप में कमी है, ये पता होना जरूरी है। आम चेंज कब होते हैं? जब हमें अपनी विशेषताओं का भी पता हो और कमियों का भी पता हो। अगर हमें अपनी कमी नहीं पता लग रही है, कभी भी ठीक नहीं हो सकते। है कमी, नो प्रॉब्लम, फिर ठीक हो जाएगी। उसके बारे में सोचना भी नहीं, हाय मेरे में बड़ी कमी है, मुझे तो लगता नहीं ठीक हो जाएंगे, दिल शिकस्त भी नहीं होना, ऐसे ही रह जाओगे फिर। युक्ति क्या है? ठीक होना है ना, तो ठीक होने के लिए क्या है? योग बल बढ़ाओ, सिर्फ योग बल, उससे कनेक्शन बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, क्योंकि उसके पास पावर है बाबा के पास। वो पावर से क्या होगा, जो आपकी कमी कमजोरी है वो जलती जाएगी, जलती जाएगी, खत्म हो जाएगी। नॉट के बारे में सोचना ही नहीं है, डॉट लगा दो नॉट की जगह, जो करना है वो करना है बस, ठीक है। तो क्या महसूस करना है कि हमने कितने, हम कितने पाप आत्मा थे और कितना पुण्य आत्मा बन रहे हैं। पाप आत्मा के लिए थे, पुण्य आत्मा के लिए बन रहे हैं। प्रेजेंट में रहो, कितने पुण्य आत्मा बन रहे हैं उसके बारे में सोचना नहीं है, पता होना चाहिए बस। अब जितना जितना इलाज क्या है, जितना जितना श्रीमत पर चलेंगे उतना उतना जरूर बाप को फॉलो ही करेंगे। तो बच्चों के आगे एक तो ये चित्र है, कौन सा? ब्रह्मा बाबा का, और, और दिलवाड़ा मंदिर भी पूरा यादगार है। गीत भी गाते हैं ना, दूर देश का रहने वाला आया देश पराए में। अब पराए देश पतित शरीर में आए हैं। बाप खुद कहते हैं ये पराया देश है। पराया किसका? रावण का। हमारा देश कौन सा है? राम राज्य। पराया देश कौन सा है? रावण राज्य। तो तुम भी पराए देश अथवा रावण राज्य में हो। इसका मतलब भारतवासी पहले राम राज्य में थे, इस समय पराए अर्थात रावण राज्य में है। एक्सेप्ट कर लो, अंदर बुद्धि में बिठा लो, धारणा कर लो इस बात की। अब शिव बाबा तो विचार सागर मंथन नहीं करते, ये ब्रह्मा विचार सागर मंथन करके समझाते हैं। क्या विचार सागर मंथन किया कि ये जो जैनी लोग हैं उनका ये है दिलवाड़ा मंदिर। अब ये जो चैतन्य होकर गए हैं उनका ही जड़ यादगार है।
आदि देव आदि देवी भी बैठे हैं, नीचे बैठे तपस्या कर रहे हैं, ऊपर में है स्वर्ग। अब अगर जो उन्हों के भगत हैं उन्हों को ज्ञान मिले तो अच्छी तरह समझ सकते हैं कि बरोबर नीचे राजयोग की शिक्षा ले रहे हैं, ऊपर में भी प्रवृत्ति मार्ग, नीचे भी प्रवृत्ति मार्ग है, क्योंकि नीचे कुमारी कन्या अदर कन्या का चित्र भी है, अदर कुमार और और कुमार भी हैं। तो मंदिर में आदि देव ब्रह्मा भी बैठा है और बच्चे भी बैठे हैं, अलग अलग कोठरी है ना, दिखाया हुआ सभी बैठे हैं। अब तुम समझ गए हो कि ब्रह्मा सरस्वती ही राधे कृष्ण बनते हैं। पता है ना हमारे को, ब्रह्मा सरस्वती ही अगले जन्म में राधे कृष्ण बनते हैं। ब्रह्मा की आत्मा का बहुत जन्मों के अंत का जन्म है। आत्मा तो वही है ना, शरीर बदलते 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 ब्रह्मा बन गए, फिर अगले जन्म में श्री कृष्ण बनेंगे। तो ये बाप और बच्चों का यादगार है। कौन सा? दिलवाड़ा मंदिर बाप और बच्चों का यादगार है। ऐसे तो नहीं हजारों लाखों चित्र रखेंगे। मॉडल है ना वो दिखाया हुआ, मॉडल में थोड़े चित्र रखे जाते हैं, शोरूम में बाहर एक दो चित्र रखते हैं, अंदर तो माल बहुत होता है। ऐसे ही ये है जड़ और हमारा है चैतन्य, जिन्होंने कल पहले भारत को स्वर्ग बनाया है उन्हों का यादगार है। जगत अम्बा, जगत पिता और उनके बच्चे हैं। मेजॉरिटी माताओं की होने के कारण नाम लिख दिया है ब्रह्मा कुमारियां, है ना। मंदिर में भी कुमारी कन्या और अदर देवी है, मैरिड भी है, अनमैरिड भी है। अंदर जाएंगे तो हाथियों पर मेल्स के चित्र है, तो भाई लोग भी है ना, दिखाए हैं हाथी बड़े बड़े भाई भी बने हैं। अब ये सब बातें तुम बच्चे ही समझ सकते हो। तो तुम अभी बनते हो साफ दिल, तुम अभी बनते हो साफ दिल, क्लीन हार्टेड।
यानी आत्मा से अवगुण निकाल रहे हो। तुम्हारी मम्मा किसी को समझाती थी तो उनको तीर लग जाता था। आज बाबा मम्मा को याद कर रहे हैं, जब भी किसी को समझाती थी तो उनको तीर लग जाता था। अमृतसर में जब बताते हैं ना, अमृतसर में एक बारी बहुत लोग आ गए कि हम मार देंगे, ये कर देंगे, कौन है ये, कौन है ये, तो सारे आगे बड़ा पंगा पड़ गया, बहुत ज़बरदस्त पंगे पड़े थे। मम्मा अंदर तपस्या कर रही थी, जब अंदर आए मम्मा तपस्या कर रही थी, सामने आए बोलने के लिए दरवाज़ा तोड़ देंगे, ये कर देंगे, अंदर आए, मम्मा को देखा सबकी बोलती बंद हो गई, कुछ बोल ही नहीं पाए। बाहर इतना चिल्ला रहे थे, अंदर चुप शांत हो गए। ये क्या हो गया? ये मम्मा की पावर थी। तो बाबा ने कहा क्योंकि क्योंकि उनमें सच्चाई और पवित्रता थी, ऑनेस्ट थी बिल्कुल। जो बाप यज्ञ में, यज्ञ के प्रति पूरी ऑनेस्ट, एक एक बच्चे के प्रति पूरी ऑनेस्ट और पवित्रता थी। तो बहुत दो वैल्यूज बहुत इंपॉर्टेंट है इस यज्ञ में चलने के लिए। और थी भी कुमारी, तो मम्मा का नाम पहले ही आता है, पहले लक्ष्मी फिर नारायण। तो अब बाप कहते हैं मम्मा जैसे गुण धारण करो, अवगुणों को निकालते जाओ। पहले गुण धारण करने हैं फिर अवगुण निकालने हैं, ठीक है ना। अवगुण खुद ही निकलते जाएंगे गुण धारण होंगे तो। नहीं निकलेंगे तो पद भ्रष्ट हो जाएंगे। अब सपूत बच्चों का काम है, क्या काम है सपूत बच्चों का? हर एक बात समझना। पहले तुम इसका मतलब बेसमझ थे, अब बाबा समझदार बनाते हैं। अब अज्ञान में बच्चे खराब होते हैं तो बाप का नाम बदनाम करते हैं। बच्चों ने गलत काम किया, नाम तो बाप का बदनाम हुआ। ऐसे ये तो है बेहद का बाप, ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां कहलाकर फिर ईश्वर बाप का नाम बदनाम करेंगे तो तो बाबा कहते उनका क्या हाल होगा।
ऐसा काम क्यों करना चाहिए जो पद भी भ्रष्ट हो और बहुतों का नुकसान भी हो? क्यों नुकसान करे किसी का? अगर किसी का फायदा नहीं कर सकते तो कम से कम नुकसान तो नहीं करना चाहिए। तो बाबा ने समझाया है, दूर देश से आते हैं पराए देश में। फिर रावण राज्य द्वापर से शुरू होता है, भक्ति भी द्वापर से शुरू होती है। इस समय सबकी तमो प्रधान यानी जड़जड़ी भूत अवस्था है, बस खोखला हो गया वृक्ष गिरने ही वाला, अंदर सब खोखले हैं। ऊपर से तो लगता है ये हेल्दी है, वेल्दी है, जिम जा रहे हैं, फर्स्ट क्लास जा रहे हैं, बड़ी हेल्थ है, अंदर से खोखले हैं। कैसे पता चला अंदर से खोखले हैं, जर्जरी भूत है? थोड़ा सा किसी को कह दो खाने को पड़ जाएंगे आपको, है ना, बस दिल शिकस्त हो जाएंगे, मुझे ऐसे क्यों कहा। जितना खाने को ज़्यादा पड़ेगा बंदा, समझ लो उतना अंदर से खोखला है। ठीक है, तो ये बेहद का पुराना झाड़ है। बेहद का ज्ञान कोई दे ही न सके, बेहद का संन्यास कोई करा ही न सके। वो है, वो हद का संन्यास कराते हैं। बेहद का बाप बेहद की पुरानी दुनिया का संन्यास कराते हैं। घर बार नहीं छुड़ाते, घर बार छोड़ना हद का संन्यास, यह कलयुगी दुनिया का संन्यास कराते हैं। आत्माओं को समझाते हैं। कैसे समझाते हैं? हे बच्चे, ये पुरानी दुनिया है। आत्मा को बाबा क्या कहते हैं? हे बच्चे, ये पुरानी दुनिया है और तुम्हारे अब चौरासी जन्म पूरे हुए। महाभारत लड़ाई सामने खड़ी है, थर्ड वर्ल्ड वार सामने खड़ी है, विनाश अवश्य होना ही है। पहले बाबा बता रहे हैं, तैयारियां पूरी है, अपनी अवस्था बनानी है हमने, बस वहां की तैयारी पूरी है, है ना। विनाश अवश्य होना ही है। बाहर तो बॉम्ब चलेगी, यहाँ पर गृह युद्ध होंगे, गृह युद्ध होंगे, उसके लिए अलर्ट रहना पहले से ही, ठीक है। विनाश अवश्य होना ही है, इसलिए क्या करें? तैयारी क्या है? तैयारी क्या है? बेहद के बाप और वर्षे को याद करो। बस स्वदर्शन स्वदर्शन चक्कर फिराते रहो, एक ही उपाय है बस।
है ना। ये नहीं कि टीवी देखने लग जाओ कहाँ लड़ाई हो रही है उसकी, देखो वहाँ पर ऐसा होगा, कोई देखने की ज़रूरत नहीं है। वो टाइम वेस्ट कर रहे हो। इंफॉर्मेशन ज़्यादा लेना भी सेहत के लिए ख़राब होता है। अपडेट ज़्यादा रहने की जरूरत है दुनिया के बारे में। सिर्फ सुदर्शन चक्र फिराते रहो, एक ही उपाय है, बाप और वर्षे को याद करो। फिर बाबा ने क्या बोला, हे आत्माएं सुनती हो, क्या कहते ना, सुनते हो। <laughs> ऐसे बाबा कह रहे हैं, हे आत्माएं सुनती हो, यानी हम आत्मा हैं, परमात्मा बाप हमको पढ़ाते हैं। जब तक, जब तक यह पक्का निश्चय नहीं, गोया समझे, समझेंगे कुछ भी नहीं। कौन सा निश्चय? कौन सा निश्चय? हम आत्मा है, हमको बाप पढ़ाते हैं। परमात्मा जो बाप है, गॉड फादर है, वो पढ़ाते हैं। तो पहले यह निश्चय करें कि हम आत्मा अविनाशी है, हम अशरीरी आत्मा शरीर में आकर प्रवेश करती है। नहीं तो अगर हम आत्मा शरीर में प्रवेश ना करें तो आदमशुमारी वृद्धि को कैसे पाए, पॉपुलेशन कैसे बढ़ेगी? जैसे आत्माएं परम धाम से आकर शरीर में प्रवेश करती है, वैसे परम पिता परमात्मा भी ब्रह्मा के तन में यानी इस शरीर में प्रवेश करके कहते हैं, तुम हमारे बच्चे हो। आती बाबा ने कहा ना, मीठे बच्चे, एक्सेप्ट कर लिया हमने, हाँ अंदर तक लगा मीठे बच्चे हम ही तो हैं। तुम मुझ सागर, क्या हुआ क्या तुमको? तुम मुझ सागर के बच्चे जलकर खाक हो गए हो। काम विकार में जलकर, क्रोध विकार में जलकर खाक हो गए हो। अब मैं आया हूं तुमको पावन बनाकर वापस घर ले जाने के लिए। आती बाबा ने मैसेज दिया, खोखले हो गए हो, अब मैं तुम्हें आया हूं घर ले जाने के लिए। जो विकार में जास्ती जाते हैं उनको ही कहा जाता है पतित, भ्रष्टाचारी।
ये सारी दुनिया ही विकारी है, इसलिए ड्रामा प्लान अनुसार मैं रावण के देश में आया हूं। तो पांच हजार वर्ष पहले भी आया था और हर कल्प आता हूं, हर साइकिल जब शुरू होता है तब आता हूं, और आता भी हूं संगम युगे। तो बच्चों किस लिए आता हूं? बच्चों को मुक्ति, जीवन मुक्ति देने के लिए। तो सतयुग में है जीवन मुक्ति, बाकी सब रहते हैं मुक्ति में। तो भी तो भी इतनी सब जो आत्माएं हैं उनको ले कौन जाएगा? कौन ले जाएगा? बाप को ही कहा जाता है लिबरेटर और गाइड। तो बाप ही आकर भक्तों को भक्ति का फल देते हैं, यानी तुम ही पुजारी से पूज्य बनते हो। बाबा कोई और तकलीफ नहीं देते, बाबा कोई और तकलीफ नहीं देते। तकलीफ देते बाबा कोई? कौन से तकलीफ देते हैं? कौन से तकलीफ देते बाबा? बस कहते हैं मुझे और वर्षे को याद करो, एक ही तकलीफ देते हैं। सुदर्शन चक्कर फिराते रहो, एक ही तकलीफ है, बाकी तो प्राप्ति प्राप्ति है। तकलीफ है ना, ये चक्कर लगाने पड़ते हैं सारा दिन में, है ना। अब दिलवाड़ा मंदिर में चित्र बरोबर ठीक है, क्या दिखाया उसमें? नीचे बच्चे योग में बैठे हैं, उनको शिक्षा देने वाला कौन? तो परम पिता परमात्मा का चित्र भी है, यानी शिव बाबा ब्रह्मा द्वारा सत्युग की स्थापना कर रहे हैं। तो यहां भी चित्र में देखो, झाड़ के नीचे तपस्या कर रहे हैं। झाड़ के चित्र में देखो, जड़ों में हम ही बैठे हैं, तपस्या कर रहे हैं। ब्रह्मा सरस्वती की भी माँ हो गई, ब्रह्मा सरस्वती की भी माँ हो गई। गाया भी जाता है, तमेव माता पिता तुम ही हो, तुम ही हो बंधु सखा तुम ही हो। अब निराकार को कैसे कह सकते हैं सब कुछ, तुम ही माता पिता सब कुछ हो, क्या नहीं सकते? तो इसमें ब्रह्मा के तन में ब्रह्मा ये माँ बन गई ना, तो इसमें उसने प्रवेश किया है, तो ये बनी माता बनी ना। सन्यासी तो निवृत्ति मार्ग वाले हैं, अपने मुख से कहते हैं कि ये हमारे फॉलोवर्स हैं, शिष्य हैं, है ना। वो कहते हैं हाँ जी हम इनके शिष्य हैं, फॉलोवर्स हैं। यहाँ तो फॉलोवर्स की बात ही नहीं, शिष्य की बात नहीं, यहाँ तो है मात पिता दोनों। इसीलिए कहते हैं तमेव माता पिता तुम ही हो, बंधु भी हो। अब जिसमें प्रवेश करते हैं वो भी पढ़ते ही रहते हैं, तो सखा भी बन जाते हैं। बंधु हो गया, बड़ा भाई भी हो गया, वो भी पढ़ रहे हैं, सखा भी क्लासमेट भी हो गया, तो क्लास में पढ़ते हैं ना सारे, सब कुछ ही हो गया। तो शिव बाबा कहते हैं मैंने ब्रह्मा द्वारा अडॉप्ट किया है। प्रूफ क्या है? तुम राजयोग सीख ही रहे हो। अब शिव बाबा को अपना शरीर तो है ही नहीं, वहां मंदिर में भी लिंग रखा है। दिलवाड़ा का अर्थ कोई समझ ना सके। क्या दिलवाड़ा का अर्थ? दिल लेने वाला, है ना। इसको किसी को पता ही नहीं इसका मतलब। तो अधर कुमारी कुमारी कन्या भी है और सिखलाने वाले शिव का भी चित्र है, है ना। स्वर्ग का मालिक, स्वर्ग का मालिक बनाने वाला जरूर उस्ताद चाहिए। वहां श्री कृष्ण की बात ही नहीं। जहां ब्रह्मा बैठा है वहां श्री कृष्ण कैसे आए? ब्रह्मा कहाँ बैठे हैं? संगम युग में। श्री कृष्ण आते हैं सतयुग में, तो संगम पे कैसे दिखाएंगे? तो श्री कृष्ण की आत्मा कौन है? ब्रह्मा के तन में। वही तो तपस्या कर रही है, किस लिए? सुंदर बनने के लिए। अभी ये, अभी वो श्याम है, ब्रह्मा है, श्याम है, सुंदर हो गया, कृष्ण हो गया। ऊपर में वैकुंठ के सुंदर चित्र खड़े हैं। ब्राह्मण ब्राह्मणियां ही फिर बनती बनेगी देवता। टेक it guarantee कि बाबा के बच्चे ही जो ब्राह्मण ब्राह्मणियां हैं यही बनने वाले हैं देवता। अब तुम्हें ऐसा बनाने वाला सबसे ऊंचा है, तो ये दिलवाड़ा मंदिर भी सबसे ऊंचा है। और तुम बच्चे ज्ञान तो सबको देते ही हो, तुम बच्चे ज्ञान तो सबको देते ही हो, लेकिन लेकिन कई समझते हैं कि ज्ञान में आकर पति पत्नी दोनों साथ रहते पवित्र रहे, ये तो बहुत बड़ी ताकत है, ये तो बहुत बड़ी ताकत है। परंतु परंतु ये नहीं समझते कि ये सर्वशक्तिमान बाप की ताकत है। बाबा आप में बल भरते हैं पवित्र रहने का। बाप देखो स्वर्ग की कितनी भीति देते हैं, कितनी टेम्पटेशन देते हैं। बच्चे पवित्र बनो, बस बच्चे पवित्र बनो तो स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे। क्या करो? सिर्फ पवित्र बनो तो स्वर्ग के मालिक बन जाएंगे। हाँ, माया के तूफान तो बहुत आएंगे, माया के तूफान तो जब पवित्रता की धारणा करनी शुरू कर दोगे ना, माया के तूफान तो बहुत आएंगे। बाप कहते हैं बच्चे तुम कितना फर्स्ट क्लास थे, अभी तुमको क्या हो गया, क्या हो गया? बाबा झट बताएंगे इस समय ब्राह्मणों की माला में नंबरवार कौन कौन है, परंतु इस समय बता देंगे नंबरवार कौन कौन है, परंतु सब कायम नहीं रहेंगे, है ना। उसी सीट पर नंबर पर कायम कायम रहे ये नहीं हो सकता। क्यों? कमाई में दशाएं बैठती है ना, किसी की राहु की, किसी की कोई। अगर राहु की दशा बैठती है तो कैसे पता चलता है? वो फिर ज्ञान छोड़कर चले जाते हैं पुरानी दुनिया में, फिर विकारी दुनिया में चले जाएंगे। समझ लो इस पर राहु की दशा है, राहु का ग्रहण लग गया। कहते हैं, क्या कहते हैं फिर वो, हमसे ना यहाँ मेहनत नहीं होती, बड़ी मेहनत है यहाँ तो। ये समझ लो राहु का ग्रहण लग गया इस पर। बाबा को याद ही नहीं कर सकते, नहीं कहने से फिर नास्तिक बन जाते हैं। अब दशाएं तो फिरती रहती हैं, कभी राहु की, कभी केतु की, कभी मंगल की, कभी शनि की, है ना। अब माया के तूफान आने से फिर ढीले हो जाते हैं। अगर भागंती हो गया, किसी भी कारण से ज्ञान छोड़ दिया, तो समझेंगे श्याम बन गया, विकारों में गया। ज्ञान छोड़ता क्यों है बंदा? इसका मतलब विकारों में जाएगा जाएगा।
यहाँ आते हैं किस लिए? सुंदर बनने के लिए। तो तुम ब्राह्मण कुल वाले श्याम से सुंदर बन रहे हो। श्री कृष्ण ही अकेला श्याम सुंदर नहीं है, हम सभी श्याम से सुंदर बन रहे हैं। यहाँ बहुत जबरदस्त कमाई है और बच्चे ही जानते हैं मम्मा बाबा लक्ष्मी नारायण बनेंगे। तो बच्चे कहते हैं बाबा हम भी आप जैसा पुरुषार्थ करके जरूर तख्त नशीन बनेंगे, आपके तख्त को जीतने वाले बनेंगे, यानी आपके बाद हम ही गद्दी बैठेंगे, यानी हम ही वारिस बनेंगे। परंतु कहते तो बहुत हैं, परंतु फिर भी ग्रहचारी बैठ जाती है। चलन भी अच्छी चाहिए, बिहेवियर भी तो अच्छा चाहिए ना, खाली ये नहीं कि विकारों को जीत लिया, बिहेवियर भी अच्छा चाहिए। तुम्हारा धंधा है, क्या बिजनेस आपका? घर घर में संदेश पहुंचाना कि शिव बाबा को याद करो तो विक्रम विनाश होंगे। क्यों और क्या बताओ, विनाश सामने खड़ा है, तुम निमंत्रण देते रहो, तुम्हारी दिन प्रतिदिन वृद्धि होती जाएगी। बाबा के बच्चे तो बढ़ते जाएंगे और और सेंटर खुलते जाएंगे। ये इतना बड़ा मकान भी कम पड़ जाएगा। उस समय बाबा ने कहा था, जब पांडवों ने बना था तो बाबा ने कहा वो भी कम पड़ जाएगा। देखो कहाँ, अब तो ज्ञान सरोवर भी बन गया, अभी नीचे शांति वाला देखो कितना बड़ा हॉल, वो भी कम पड़ रहा है। आगे चल कितने मकान चाहिए। तो ड्रामा में आने वालों के लिए प्रबंध भी जरूर चाहिए। बच्चे अपने लिए सब कुछ कर रहे हैं, सेंटर बनाने किसके लिए? अपने लिए। तो बच्चों को बेहद की खुशी होनी चाहिए। सेंटर बन गया, कितनी खुशी होनी चाहिए, वाह कितने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए, सबके लिए सेंटर बन गया। परंतु खुशी तो होनी चाहिए, परंतु माया घड़ी घड़ी बुद्धि योग तोड़ देती है, क्योंकि अभी माला बन नहीं सकती। बुद्धि तोड़ देती माया, तो बाबा ने कहा, अभी माला बन नहीं सकती, अंत में रुद्र माला बनेगी, फिर विष्णु की माला बन जाएगी। तो बाबा कितना अच्छी रीति समझाते हैं। अब अंबा के मंदिर के आगे भी अपना सेंटर होना चाहिए, जो सबको समझाया जाए। तो अभी ये है ज्ञान ज्ञानेश्वरी, वहां भी भीड़ मच जाएगी।
तुम सिर्फ काम करो, तुम सिर्फ बाबा सेंटर खोले ना, सेंटर खोलने का काम करो, और पैसे कहाँ से आएंगे? बाबा को तुम सेवा तो दिल से करो, पैसे तो छम छम करके आ जाएंगे। छप्पर फटेगा ना उसका, तो पैसे तो आ जाएंगे। आप बस सेवा करो, भावनाएं रखो, शुद्धता रखो अपनी सिर्फ। कैसे बाबा ने सुंदर कहा नहीं, पैसे तो छम छम। देखो कैसे जब सेंटर बनाते हैं कैसे पैसे छम छम करके आते हैं। पहले लगता है यार सेंटर बड़ा मुश्किल है बनाना, अरे स्टार्ट तो करो, देखो क्या होता है। फिर बाबा ने कहा ड्रामा में पहले से नूंदा हुआ है, तुम दस सेंटर खोलो, बाबा ग्राहक दे देंगे, बाबा ग्राहक दे देंगे तुम्हारा, चिंता ना करो तुम। परंतु सेंटर ही नहीं खोल सकते, सेंटर ही नहीं खोल सकते। कलकत्ते जैसे शहर में तो बहुत सेंटर खुलने ही चाहिए। कितने सेंटर तो खुल गए। हिम्मते बच्चे मदद बाप है। हमको लगता है ना बड़ा मुश्किल है, अरे मदद करने वाला कौन है? एक कदम की हिम्मत आपका हजारों भुजा वाला मदद कर रहा है आपकी। हिम्मते बच्चे मदद बाप, बाबा तो किसी को भी टच कर देंगे। काम तुमको करना है, पैसों की चिंता ना करो, कोई भी टच हो जाएगा वो अपना आप लगा देगा, पर काम तुमको करना है। बहुरूपी के बच्चे तुम बहुरूप धारण कर ये सर्विस कर सकते हो। तो कहीं भी जाकर करना क्या है, करना क्या है? कहीं भी जाकर बहुतों का कल्याण कर सकते हो। अब जैनियों की भी सर्विस करनी है, बहुत अच्छे बड़े बड़े जैनी हैं, है ना, परंतु बच्चों की इतनी विशाल बुद्धि नहीं है जो सर्विस करे, है ना। जैनियों की सेवा कैसे करो? जैनियों के पास जाओ, जैनियों को बताओ कि देखो तुम भी तो कितना परहेज रखते हो, तुम भी तो बाहर का ऐसे खाना नहीं खाते हो, लहसुन प्याज अगर डला हो बिल्कुल नहीं खाते हो। जैन फूड ही अलग है दुनिया में, ट्रेनों में मिलता है जैन फूड, है ना, कितनी शुद्धता रखते हैं। पर उनको सिर्फ ये नहीं पता कि बना कौन रहा है, उसके विचार कैसे चल रहे हैं। सिर्फ बाबा ही बताते ना, कंप्लीट तो ज्ञान है, कंप्लीट ज्ञान है कि जो बना रहा है उसमें भी तो स्वच्छता नहीं है। तो जैसा अन्न खाओगे, जिसके हाथ का अन्न खाओगे वैसा मन बनेगा, इतना उनमें नहीं है। बाकी स्वच्छता तो है ना, लहसुन प्याज नहीं खाना है, इतनी स्वच्छता है। और ये भी समझ आएंगे फिर तो बाबा के बच्चे बन गए।
परंतु बच्चों की इतनी विशाल बुद्धि नहीं है जो सर्विस करें। अगर सर्विस नहीं कर रहे हो तो बाबा क्या कहेगा उनको? कुछ देह अभिमान रहता है, कुछ देह अभिमान रहता है। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। तो धारणा के लिए मुख्य सार है, बाप का बनकर माया के वश नहीं होना। कितनी ब्यूटीफुल धारणा है, बापा का बनकर माया के वश नहीं होना। क्या करना है फिर? कर्मातीत बनने का पुरुषार्थ करना है। बाप को भूल, क्या करना है? बाप को भूल, नास्तिक नहीं बनना है। दूसरा, बुद्धि से बेहद का संन्यास करना है। छोटा हद का संन्यास नहीं करना, घर बार छोड़ दिया ये कर, नहीं, बेहद का संन्यास करना है। और बेहद खुशी में रहकर विशाल बुद्धि बन सेवा करनी है। बुद्धि की विशालता से सेवा करनी है। बुद्धि की विशालता क्या है? आदि मध्य अंत का ज्ञान रख करके त्रिकालदर्शी होकर के सेवा करनी है। वरदान, दिल की समीपता द्वारा, बाप के दिल की समीपता द्वारा सहयोग का अधिकार प्राप्त कर उमंग उत्साह में उड़ने वाले तीव्र पुरुषार्थी भव। कौन आजम? तीव्र पुरुषार्थी। तीव्र पुरुषार्थी कैसे होते हैं? जिनको सहयोग का अधिकार के तौर पे बाबा का सहयोग मिल रहा है उनको, और जब सहयोग मिलेगा तो क्या होगा? उमंग उत्साह में उड़ेंगे। ये है तीव्र पुरुषार्थी बच्चे। फिर करना क्या उसके लिए? बाप से दिल की समीपता चाहिए। दूर बैठे हैं, कहीं बैठे हैं, पर दिल से बाबा के समीप हैं, ज्ञान योग के समीप हैं, पवित्रता के समीप हैं, है ना, वैल्यूज के समीप हैं। तो क्या होगा? बाबा का सहयोग भी मिलेगा अधिकार के रूप में, और उससे क्या होगा? उमंग उत्साह रहेगा, उसमें उड़ते रहोगे तो टाइटल मिल जाएगा तीव्र पुरुषार्थी। ठीक है।
तो बाबा ने कहा जो बच्चे दूर बैठे भी सदा बाप की दिल के समीप है, उन्हें सहयोग का अधिकार प्राप्त है और अंत तक सहयोग मिलता रहेगा। इसलिए इस अधिकार की स्मृति से कभी भी ना तो कमजोर बनना, ना दिल शिकस्त बनना, ना पुरुषार्थ में साधारण पुरुषार्थी बनना। बाप कंबाइंड है। आज क्या नशा रखेंगे? बाबा कंबाइंड है। कैसे कंबाइंड रहता है बाबा? कैसे फील करोगे बाबा कंबाइंड है? कैसे रखोगे बाबा को कंबाइंड? इकट्ठे हैं दोनों, कैसे रखोगे?
कोई बात भी सोचते हो वो वहाँ हो जाता है।
हाँ, तो कंबाइंड कैसे रखोगे?
तो।
मैं बैठा हूँ, बाबा की छत्र छाया ऊपर है, उसकी छत्र छाया का हाथ मेरे ऊपर है, बिल्कुल फील करो ऐसे। यह है कंबाइंड स्वरूप पर रहना, ठीक है। बाप कंबाइंड है, इसलिए सदा उमंग उत्साह से तीव्र पुरुषार्थी बन आगे बढ़ते रहना। कमजोरी व दिल शिकस्तपन बाप के हवाले कर दो, अपने पास रखो सिर्फ उमंग उत्साह, सिर्फ ज्ञान योग के पंख अपने पास रखो, बस आत्मा की जो गुण है उनको अपने पास रखो, बाकी सब बाबा को दे दो। बाबा मुझे नहीं चाहिए, ये आप रखो। पर कब? जब बाबा को कंबाइंड समझेंगे, उसकी छत्र छाया मेरे ऊपर है। जब बाहर जाते हैं, बारिश में जाते हैं, छतरी ऊपर होती है, फिक्र होता है कोई? जितनी मर्जी बारिश पड़ जाए पता है गीले नहीं होंगे, ऐसी बाबा की छत्र छाया मेरे ऊपर आ, ब्लेसिंग पड़ रही है, पड़ रही है, पड़ रही है, ठीक है। उसके लिए क्या करना है? स्लोगन बाबा ने बताया, श्रीमत के कदम पर कदम रखते चलो। जो मुरली में आया स्टेप बाय स्टेप वैसे करते रहो, उससे क्या होगा? तो संपूर्णता की मंजिल समीप आ जाएगी। परफेक्ट बन ही जाओगे, टाइम लगेगा पर परफेक्ट बन जाओगे। कैसे? जब स्टेप बाय स्टेप बाबा की मुरली के साथ चलोगे, श्रीमत पे चलोगे। ओम शांति। अभी मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य सुनेंगे। मम्मा ने कितना अच्छा डिस्क्राइब किया, सतोगुनी, रजोगुनी, तमोगुनी।
ये तीन शब्द कहते हैं ना, इसको यथार्थ समझना जरूरी, एक्यूरेसी क्या है इसकी उसको समझो। मनुष्य समझते हैं ये तीनों गुण इकट्ठे चलते रहते हैं, परंतु विवेक क्या कहता है, विजडम क्या कहती है आपकी, क्या ये तीनों गुण इकट्ठे चले आते हैं? वह तीनों गुणों का पार्ट अलग-अलग युग में होता है। विवेक विवेक तो ऐसे ही कहता है कि ये तीनों गुण इकट्ठे नहीं चलते। फिर जब सतयुग है तो सतोगुण है, द्वापर है तो रजोगुण है, कलयुग है तो तमोगुण है। जब सतो है तो तमो रजो नहीं, जब रजो है तो सतोगुण ही नहीं। ये मनुष्य तो ऐसी समझ कर बैठे हैं कि ये तीनों गुण इकट्ठे चलते आते हैं। ये बात कहना सरासर भूल है। वो समझते हैं जब मनुष्य सच बोलते हैं, पाप कर्म नहीं करते, तो वो सतोगुणी है। सब सच बोल रहे हैं तो ठीक है जी, पाप नहीं कर रहे। परंतु विवेक कहता है जब हम कहते हैं सतोगुण, तो इस सतोगुण, इस आत्मा में पूरी सात गुणों की भरपूरता है, है ना। तो इसको सतोगुण का, तो सतोगुण का मतलब है संपूर्ण सुख। गोया सारी सृष्टि सतोगुणी है। बाकी ऐसे नहीं कहेंगे कि जो सच बोलता है वो सतोगुणी है, जो झूठ बोलता है वो कलयुगी तमोगुणी है। ऐसे ही दुनिया चलती आती है। अब जब हम सत्युग कहते हैं तो इसका मतलब क्या है कि सारी सृष्टि पर सतोगुण सतो प्रधान चाहिए। हाँ, कोई समय ऐसा सतयुग था जहां सारा संसार सतोगुणी था, अब वो सतयुग नहीं है, सत्यता का युग नहीं है। अभी तो है ही कलयुगी दुनिया। गोया सारी सृष्टि पर तमो प्रधानता का राज्य है। इस तमोगुणी समय पर फिर सतोगुण कहां से आया? अब है घोर अंधियारा, जिसको कहते हैं ब्रह्मा की रात। ब्रह्मा का दिन है सतयुग और ब्रह्मा की रात है कलयुग। तो हम दोनों को मिला नहीं सकते। फिर दूसरा पॉइंट क्लियर किया, इस कलयुगी संसार को असार संसार कहते हैं। क्यों कहते हैं ना कि रामायण में लिखा है, राम जी ने कहा ये संसार है ही नहीं, है ना, ये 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 असार संसार है, असार संसार है। इसका मतलब क्या है? मामा ने बहुत अच्छा समझाया। क्यों कहते हैं इसको असार संसार? क्योंकि इस दुनिया में कोई सार ही नहीं है। सार माना कोई भी वस्तु में वो ताकत ही नहीं, नहीं रही। अर्थात सार क्या है, सुर क्या है, सार क्या है, सुख शांति प्रेम पवित्रता आदि वो है ही नहीं। तो इस सृष्टि पर कोई समय सुख शांति पवित्रता थी, तो अभी वो ताकत नहीं है। क्यों ताकत कहाँ चली गई? क्योंकि इस सृष्टि में भूतों की प्रवेशता है, इसलिए ही इस सृष्टि को कहा जाता है भय का सागर, है ना। भव सागर पार करा दे कहते ना, कहते ना। तो इस सृष्टि को कहते हैं भय का सागर अथवा कर्म बंधन का सागर कहते हैं। इसलिए ही मनुष्य दुखी हो परमात्मा को पुकार रहे हैं, परमात्मा हमको भव सागर से पार करो। इससे सिद्ध क्या होता है? जब कहते हैं भव सागर से पार कर दो, इससे सिद्ध क्या होता है कि जरूर कोई अभय अर्थात निर्भयता का भी संसार है जिसमें चलना चाहते हैं। इसीलिए इस संसार को कहते हैं पाप का सागर, जिससे पार कर पुण्य आत्मा वाली दुनिया में चलना चाहते हैं। तो दुनियाएं दो है, एक सतयुगी सार वाली दुनिया, दूसरी है कलयुगी असार की दुनिया। दोनों दुनियाएं इसी सृष्टि पर होती है, नई और पुरानी। अच्छा, ओम शांति।